मुझाजर के हल्वे के लिए जिन चीजों की जरूरत होगी वो हमने दो किलो गाजरे ली है उनको हमने अच्छे से पील करके धो लिया है काजर के हल्वे में सबसे पहले हम में जिस चीज की जरूरत होगी वो है एक किलो दूद इसमें हम गाजरो को कश करके पकाएंगे उसमें तकरीबन हमने दो कप चीनी ली है एक पाव खोया लिया है और गार्णिशिंग के लिए पिस्ते, बदाम और अलैची पॉडर अब हम अपनी सारी गाजरों को कद्दुकश करके दिखाते हैं फिर हम इसका हल्वा तयार करेंगे यह सारी गाजरे हमारी अच्छे से कद्दुकश हो गई हैं अब हम इसे आईल में फ्राई करेंगे हमने चूले पर कढ़ाई रग दी है और इसमें तकरीबन हम डेड़ कप आईल का इस्तमाल करेंगे आप इसमें असली घी भी डाल सकते हैं लेकिन हमने आईल लिया है आईल हमारा अच्छे से गरम हो गया इसमें हम तकरीबन जो हमने आट से दस इलाइच्छी का पॉड़र बनाया था वो शामिल कर देंगे अब इसमें हम अपनी गाजरेट डाल देंगे और इसमें अच्छे से फ्राइब करेंगे आईल में अब इसमें हम अपना तकरीबन एक किलो दूद शामिल करेंगे अब हमारी गाजरे दूद के साथ अच्छे से पकेंगी तक रिबन 15-20 मिंट में ये दूद खुशक हो जाएगा जब तक इसको हम हाई फ्लेम पर पकाएंगे अब हमारी गाजरे दूद करेंगे अब ये देखें हमारा दूद तकरीबन खुशक हो गया है और गाजरे अच्छे से पक गई है इसमें अब हम इसमें चीनी शामिल करेंगे ये दो कप हमने चीनी ली थी झाल यह चीनी का पानी तकरीबन खुशक हो गया है, अब हम इसके तकरीबन एक कप के करीब खुशक दूब टालेंगे, इससे हलवे का टेस्ट बहुत बहुतरीन आता है, यह देखें हलवा हमारा तकरीबन भुन गया है, अच्छे से, थोड़ा सा एक पांच मिनट और इसके हम गुनाई करेंगे, ताके आईल अच्छे से आजे, फिर हम इसको डिशाउट करके दिखाते हैं, करेंगे, शक्षग मेंिट Jaim, को बेंट मेचा मेंकि दो लोगा करूप Bent, ऑeres दिखेंगा मुटत और मावला से शाता क właściूब से की वढ़ से झाल झाल